हाय दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग। दोस्तों एक और शानदार वीडियो लेकर आ गया हूँ। जल्दी से देखते हैं इस वीडियो को, फिर बात करेंगे वीडियो के बारे में। उससे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, बेल आइकन को प्रेस कर दें, तो वीडियो स्टार्ट करते हैं।
आजकल ब्रिटेन में राम नाम की गूंज है, क्योंकि bageshwar baba Dhirendra Shastri London के नजदीक लेस्टर में राम कथा कर रहे हैं। वो यहां 22 से 28 जुलाई तक रहने वाले हैं और बहुत से लोग सोच रहे होंगे कि लंदन जैसे शहर में लोगों के पास इतना टाइम है कि वो राम कथा सुनने जाएंगे।
Mostly Indian origin के।
यहां से तो लोग गए थे वहां नोट छापने, और ये लंदन के पास लेस्टर में ये देखिए, ये वहां पहुंचे हैं, ऐसे हाथ हिला रहे हैं, तो वहां पूरी सड़क जाम हो गई भाई, खत्म मामला।
ओए होए, भीड़, बहुत लोग हैं।
ये बाबा के मानने वाले तो हैं भाई लोग वहाँ
अंग्रेज देखकर हैरान है कि कौन
अरे बाप,
पे।
बाबा आ गया भाई जिसके लिए इतना पागलपन लोगों में दिख रहा है।
ओ
जरा सुनिए।
लंदन में भी इतने।
बाद में पुलिस को आकर स्थिति को संभालना पड़ा।
ओ
बाबा बागेश्वर की एक झलक देखने के लिए लोगों की भीड़ देखिए। ये लंदन के पास की सड़क है जहां ऐसे ही कोई इकट्ठा नहीं हो सकता, लेकिन ये भारत की सनातनी शक्ति और बाबा बागेश्वर के दरबार का कमाल है कि किसी को भी रोका नहीं जा सका। बाबा बागेश्वर ने भी भीड़ के बीच लोगों की सामूहिक अर्जी लगा दी। ब्रिटेन की सड़कों पर मंत्रों की गूंज सुनाई दे रही थी। आप भी ब्रिटेन की सड़कों पर सनातनी मंत्रों वाली ये तस्वीरें देखिए, कैसे अंग्रेजों के बीच सनातनी मंत्र गूंज रहे थे। ये वहां ब्रिटेन में सड़क पर चल रहा है। अच्छा, ये तो आपने बागेश्वर बाबा के जो दरबार था उसके बाहर का नजारा देखा।
सड़क पार्किंग लग रही है कोई पार्क।
अब आपको दरबार के अंदर सनातनी शक्ति का एक कमाल दिखाता हूं। इस दरबार में bageshwar baba ने अंग्रेजों से राम नाम का जाप करवा दिया।
राम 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 राम।
ओए होए, फॉरेनर है, ब्रिटिशर।
बैक में लगवाओ इनको, दोनों हाथ ऐसे करा के, जो बैक पेन है
क्या बैक पेन है?
पैर में लगाओ, लेग्स पैर में, या थोड़ा चलो,
चल नहीं सकते क्या?
या वो।
क्या you can't walk?
Oh password, yes password Ram, RAM Ram, RAM नहीं राम।
क्या पुलिस वाला जो बता रहे थे ना।
अब वहां जो हुआ वो देखकर लोग हैरान कि जो आदमी आया था वो ढंग से चल नहीं पा रहा था, चलने कैसे लगा।
कोई इसे अंधविश्वास बताएगा, जो महसूस कर रहा है वो चमत्कार बताएगा।
बड़ी बात है।
हमारे पास भी इसका कोई जवाब नहीं, लेकिन जो वहां मौजूद थे, अंग्रेज जो मौजूद थे, वो भी देखकर हैरान, दंग, ये क्या हो गया। ब्रिटेन में बागेश्वर दरबार के बारे में सुनकर बहुत से लोग बाबा के पास अपनी अपनी समस्याएं लेकर पहुंच रहे। इस दौरान एक महिला अपने अंग्रेज दामाद को लेकर बाबा के दरबार में पहुंची, जिसे ब्रेन की एक गंभीर बीमारी है।
ओ
इसके बाद bageshwar baba ने मंत्रों से क्या कमाल दिखाया, कैसे वहां के लोग, जो लोग थे वो हैरान रह गए, जरा उसका हिस्सा देखिए।
जय श्री राम, जय Shri Krishna।
जय श्री कृष्ण।
But I understand your feelings. वहां बैठे बैठे बात कर रहे थे यहाँ के दरबार के विषय में, और क्या बुलाएंगे, क्या होता है, हीलिंग्स क्या है, ये सब चर्चाएं हम सुन रहे थे। इनको बोल सकते हैं आप। <laughs> Spiritual power by Lord Hanuman, very big power. आप नजदीक आ जाएं,
कौन नजदीक आ रहे?
आप आ जाएं नजदीक। आप तो हिंदी पढ़ लेते हैं, ठीक है, माइक ले लो आप, बोलो।
आप कौन? ओ
Any question?
बस यही इसको MS है, तो MS
क्या हो गया है, इससे क्या होता है,
एम क्या?
इससे ब्रेन के ये बीमारी है, तो दर्द, बहुत दर्द होता है, नॉर्मल लाइफ नहीं जी सकते। और मैं बेटी को भी प्रॉब्लम, उसकी भी है। मैं सास हूँ, मैं उसकी सास हूँ।
हम समझ गए, दामाद हैं।
ये तो
हाँ जी, हाँ हाँ,
वो दमा।
और मेरी बेटी को भी प्रॉब्लम है।
कोई बात, और कोई बात पूछेंगे आप?
नहीं, बस।
पढ़िए। दामाद को पूरे शरीर की नस में दिक्कत, ब्रेन में समस्या बन गई है, शून्यपन आ रहा है पूरे शरीर में। जो प्रश्न लेकर मूलतया आई हैं, कृपा होगी, आराम लगेगा। डॉक्टरी सलाह चलाते रहें, 3 वर्ष में इनको 60% आराम मंत्र चिकित्सा के बल पर लग जाएगा। आशीर्वाद है।
यानी यहां अंग्रेज जो आए थे वो भी हैरान कि समस्या भी बता दी और उसके बाद जो पहले आपको वीडियो दिखाया कि कुछ मंत्र पढ़वाए और उसके बाद ये आदमी चलने लगा, ये भी दावा किया जा रहा है।
अंग्रेज के इलाज के बाद कई लोगों को भरोसा नहीं हुआ कि मंत्र चिकित्सा से किसी का इलाज हो सकता है, इसलिए बाबा बागेश्वर ने भीड़ में लोगों से पूछ लिया कि किसी को दरबार के चमत्कार पर शक है, तो एक लड़की ने हाथ उठाया, कह दिया यह सब फ्रॉड है। इसके बाद बाबा बागेश्वर ने कौन सा कमाल दिखाया, क्या किया, जरा वो भी देख।
वही वाला तो नहीं जो कह रही थी कि उसने कहा था कि तुम फंस गई थी किसी लड़की के चक्कर में कुछ।
फिर ये लड़की जिस महिला को लेकर आई उसके बारे में जैसा हर बार होता है bageshwar baba ने सब बता दिया।
वो इसने बोला था।
उसके बाद जो लड़की फ्रॉड बता रही थी, चैलेंज कर रही थी, उसकी बारी आई। हालांकि बाबा के सामने ऐसी कंडीशन कई बार आई है जब कई लोगों ने उन पर इस तरह के सवाल उठाए, लेकिन bageshwar baba ने हर ऐसे आदमी को अपने तरीके से करारा जवाब दिया। ऐसा ही लंदन के दरबार में हुआ, जब बाबा ने आरोप लगाने वाली लड़की के दरबार में एक और लाइव चमत्कार दिखा दिया और लड़की को भी उसके बारे में बता दिया कि क्या स्थिति।
क्या? हाँ वही वही होगा।
फिर बाबा के दरबार में दो इंस्पेक्टर आ गए।
ओ।
यहां बाबा ने इन अंग्रेज पुलिस अधिकारियों को राम और हनुमान के नाम की महिमा के बारे में बताया। हालांकि बाबा को बहुत अंग्रेजी नहीं आती, लेकिन उन्होंने इसका रास्ता भी निकाल लिया। छोटा सा हिस्सा है, वो भी देखिए, फिर आगे की बात बताता हूं। तो bageshwar baba वहां जो भारतीय हैं उनके बीच जाकर सनातन का प्रचार प्रसार और चर्चा तो कर ही रहे हैं, अंग्रेजों के बीच भी बजरंग बली, प्रभु श्री राम की शक्ति का जिक्र कर रहे हैं।
देखना पड़ेगा। Bageshwar baba ने तो भाई कमाल कर दिया। वैसे ये इंडिया में तो बहुत ज़्यादा फेमस है और लंदन ये गए थे मिलने के लिए अपने जो उनके मानने वाले उन लोगों से, तो वहाँ पे भी इतना तांता बंधा हुआ था लोगों का और हज़ारों के हिसाब से, लाखों के हिसाब से लोग आए हुए थे। और ये बाबा की एक बड़ी स्पेशलिटी है कि जो प्रॉब्लम लेके लोग जाते हैं, ये उनकी प्रॉब्लम लिख के उनको दे देते हैं पहले ही। इन्होंने अपने पास लिखा हुआ होता है, उन्होंने बताया भी नहीं होता, उससे पहले ही उनको पता होता है। ये चीज़ कैसे होती है ये मुझे भी नहीं समझ आई। और पर मैंने इनके बारे में एक वीडियो देखी थी, ध्रुव राठी ने वो वीडियो बनाई हुई थी। उसके अंदर एक कोई है बंदा, कोई गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन से काम करते हैं, उन्होंने चैलेंज किया था बाबा को, बाबा bageshwar baba को, कि भाई आप वहाँ पे आएँ और हमारे शहर में आएँ और हमारे सामने करें तो हम आपको एक्सपोज कर देंगे। पर ये बाबा वहाँ गए नहीं। ऐसा इन्होंने क्यों किया भाई? जब अगर पहुँचे में और दरबार में अपने सबको सब कला दिखाते हैं तो वहाँ क्यों नहीं गए, मुझे ये बात समझ नहीं आई। पर मुझे इनको देख के बड़ा ताज्जुब होता है कि यार इतने कमाल तो ये दिखा रहे हैं ज़बरदस्त तरीके से, इसको चमत्कारी कहेंगे और कुछ नहीं कहेंगे अगर ये रियल है तो। आप लोगों को क्या मानना है इनके बारे में, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। क्या ये बाबा ठीक हैं या फ्रॉड हैं या फेक हैं, मुझे ये भी कमेंट करके बताइएगा आप लोगों को क्या लगता है। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें। मैं ऐसे ही इन्फॉर्मेशन और एंटरटेनमेंट से रिलेटेड वीडियोस बनाता रहता हूँ। मिलते हैं किसी वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।